जानगीर चापा कलेक्टर यश्वन्त कुमार ने जिला कराले के सभाकष में महिला एवं बालविकास विभाक के SGOP की बैठक ली बैठक में कहा कि कारे में किसी भी प्रकार की अनिमेता बरदास्त नहीं की जाएगी बैठक में जिला पंचार, CEO, तिर्थराज ग्रवाल, जिला कारेक्रम अधिकारी, प्रीती, चखियार, कारेक्रम अधिकारी, सिसूदिया सहित, विभिन, परियोजिनाओं के CDPO उपस्थी थे करेक्टर ने सभी अधिकारियों को लक्ष देते हुए कहा कि एक मा के भीतर अपने शेत्र के शत्प्रतिशत गाउं का निरक्षण करें निरक्षण के दौरान एनिमिक गर्भती महिलाओं और कुपोशित बच्चों से ग्रिह भेंट अवश्य करें उन्हों ने कहा कि Ready to Eat सप्लाई के लिए समू चैन में किसी भी प्रकार की अनियमित्ता बरदाश्त नहीं की जाएगी वर्तमान में चैन किये गए समू की पातरता का पुना निरक्षण करने पुना निरक्षण के बाद गलत पाए जाने पर जिमदार के खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी कलेटर ने कहा कि COVID-19 के कारण मुख्यमंत रीसु पोशन अभियान को इस्थगित किया गया था रजशासन की निर्देश प्राप्त होते ही पोशन पुनर्वास केंडर भी प्रारंभ हो जाएगा गंभीर कुपोशित बच्चों को पोशन पुनर्वास केंडर में भरती करवाने की प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी उन्होंने कहा कि सभी छोटे बच्चों का नियमित वजन किया जाए आंगनबारी केंद्रों में बच्चों का ग्रोथ चार्ट डिस्पले हो या सुनिश्चित करें परिवार में कूपोशित बच्चों और गभवती वाशिशुवती महिलाओं को प्रात्मिक्ता के साथ किवी नाशक दवाईयां कब और किस तारिक को दी गई हैं इसका भी उल्लेक प्रामर्श चार्ट में किया जाएगा करेक्टर ने कहा कि कोविड-19 के कारण लॉगड़ान के दौरान अन्य राज्यों से लोटे जीले के शमिकों का पंजियन किया गया है शासन की योजना के तहद बच्चों और महिलाओं को योजना का लाब मिले यह भी शुनिस्चित किया जाए प्रवासी शमिक परिवार की गर्भरती महिला वा बच्चेती का करण से वन्चित ना हो बैठत में कारेले और आंगन बारी केंद्र भावनों की निर्मार की प्रगती और आंगन बार केंद्र में कारे करतावा सहाइकाओं की भरती की भी समिक्षा की गई